What matters the most? Bharat matters.
जय हिंद एवरीवन, मेरा नाम है adarsh gupta और स्वागत है आपका bharat matters में। दोस्तों, कहा जाता है कि स्पोर्ट्स यानी खेलों का एक रिक्रिएशनल एक्टिविटी के रूप में अस्तित्व 3000 साल पुराना है, जहां सबसे पहले एंशिएंट ग्रीक में स्पोर्ट्स को एक कंपटीशन कम एंटरटेनमेंट टूल के तहत लोगों के सामने पेश किया गया था। हालांकि खेल मानव जीवन का हिस्सा इससे भी कई हजारों साल पहले से रहा है, जहां स्प्रिंटिंग और रेसलिंग को आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस और हमारी एपिक्स के आधार पर दुनिया के ओल्डेस्ट स्पोर्ट माना गया है। लेस्कॉक्स फ्रांस में मिली केव पेंटिंग बताती हैं कि रेसलिंग और रनिंग एज अ स्पोर्ट आज से लगभग 15,000 साल पहले से खेले जा रही हैं। वहीं रामायण में वानर राज बाली और रावण और महाभारत में भीमा और जरासंध के बीच ऐसे ही मल्लयुद्ध यानी मॉडर्न डे कुश्ती का जिक्र किया गया है। लेकिन अगर हम साल 2023 की बात करें, आज ये दोनों ही खेल दुनिया के टॉप 10 खेलों की लिस्ट से बाहर हैं। मार्च 2023 में मिले डेटा के मुताबिक 4 बिलियन फैंस के साथ फुटबॉल दुनिया का सबसे पॉपुलर स्पोर्ट है। लेकिन india एक ऐसी कंट्री है, लेकिन हमारा प्यारा भारत एक ऐसा देश है जहां वर्ल्ड की लार्जेस्ट पॉपुलेशन होने के बावजूद फुटबॉल का अस्तित्व बेहद सीमित है। 140 करोड़ जनसंख्या वाला ये देश वर्ल्ड फुटबॉल टीम रैंकिंग में आज 100th rank पर खड़ा है, इस वीडियो के रिकॉर्ड होने तक एटलीस्ट। एक तरफ जहां मोरक्को, सेनेगल और वेल्स जैसी कंट्रीज FIFA world cup में कम्पीट कर रही हैं, वहीं दूसरी तरफ india इस टूर्नामेंट के लिए क्वालिफाई भी नहीं कर पा रहा। ये वो देश है जो ना जीडीपी, ना जनसंख्या और ना ही ज्योग्राफिकली हमसे बड़े हैं। महज 4 करोड़ की जनसंख्या वाला मोरक्को आज FIFA world cup के सेमीफाइनल्स तक पहुंच रहा है। महज 2000 करोड़ की कुल जीडीपी वाला सेनेगल फीफा रैंकिंग में 3 लाख करोड़ जीडीपी वाले भारत से 82 रैंक ऊपर है। यहां तक कि भारत से 158 टाइम्स छोटे वेल्स की नेशनल फुटबॉल टीम भी दुनिया की टॉप टीम्स में कंसीडर की जाती है। आमतौर पर फुटबॉल की सफलता के पीछे लोगों का ये तर्क होता है कि क्योंकि फुटबॉल साउथ अमेरिका या यूरोपियन देशों में खेले जाने वाला सबसे प्रोमिनेंट स्पोर्ट है, इसलिए इकोनॉमिकली हमसे वीक या साइज में हमसे छोटे देश भी इस खेल में हमसे आगे हैं। लेकिन शायद ये तर्क फुटबॉल में हमारी लंबी असफलता को छुपाने का एक माध्यम मात्र है, क्योंकि आज एशियन कॉन्टिनेंट में मौजूद जापान, साउथ कोरिया, यहाँ तक कि ईरान जैसे देश भी फुटबॉलिंग टर्म्स में india से कई गुना आगे हैं, जहां करंट रैंकिंग के मुताबिक आज जापान 20th, Iran 22nd और साउथ कोरिया 28th position पर है। हालांकि हमेशा indian football की सिचुएशन ऐसी नहीं थी, क्योंकि भारत उन कुछ एशियन सब कॉन्टिनेंटल देशों में से एक है जहां फुटबॉल का इंट्रोडक्शन करीब 250 साल पहले ही हो गया था। वहीं 1950 के बाद लगभग 15 सालों तक india ने अपनी फुटबॉल टीम का गोल्डन एरा विटनेस किया था, जिसके चलते indian football टीम को ब्राजीलियंस ऑफ एशिया के नाम से विश्व भर में पहचान मिली। लेकिन अर्ली 80s के बाद indian football का सूरज कभी हॉकी तो कभी क्रिकेट राइज के चलते मानो कहीं छिप सा गया। पर अब एक बार फिर india में फुटबॉल का उदय देखने को मिल रहा है।
जहां गवर्नमेंट एफर्ट्स, ISL जैसे टूर्नामेंट्स और लोगों के प्यार ने फिर से 100 यार्ड में खेले जाने वाले इस खेल को india में रिवाइव किया है। खासतौर पर recently South Asian Football Federation Cup, also known as SAFF Cup में मिली जीत को देखते हुए ये उम्मीद की जा रही है कि शायद india आने वाले वर्ल्ड कप के लिए क्वालिफाई कर जाएगा। दोस्तों, आज के हमारे इस वीडियो डिस्कशन में हम india के FIFA world cup 2026 से जुड़े रियलिस्टिक सिनेरियोज को आपके साथ डिस्कस करेंगे। किस तरह स्टेप बाय स्टेप अप्रोच के साथ india के FIFA world cup का सपना सच हो सकता है। साथ ही हम indian football के इतिहास और करंट राइज को भी समझेंगे। इस वीडियो की इंपॉर्टेंस यूपीएससी प्रीलिम्स और जीएस मेंस के स्पोर्ट्स सबसेक्शन में देखने को मिल सकता है। इसके बारे में हम वीडियो के अंत में और भी बात करेंगे, पर फिलहाल के लिए अपने डिस्कशन को हम आगे बढ़ाते हैं। दोस्तों, यूपीएससी की तैयारी करने के लिए आपको बहुत सारे ऑनलाइन बैचेस मिलेंगे, पर आखिरकार क्यों study iq का UPSC prelims to interview live batch उसमें से बेस्ट है? दोस्तों, इन बैचेस में आपको 1000+ आवर्स का लाइव कंटेंट डिलीवर किया जाएगा। आपकी तैयारी को पिन पॉइंट फोकस रखने के लिए क्रिस्प नोट्स दिए जाएंगे। किसी भी समय आपके डाउट्स को क्लियर करने के लिए 1-to-1 mentorship का फीचर भी आपके पास रहेगा। प्रीलिम्स के लिए प्रैक्टिस क्वेश्चंस, मेंस के आंसर राइटिंग प्रैक्टिस, और उसके बाद जो भी स्टूडेंट्स प्रीलिम्स 2024 क्लियर करेंगे उन्हें study iq campus में बुलाकर अगले 4 महीनों के लिए मेंस रेसिडेंशियल प्रोग्राम के अंडर रिगरस प्रिपरेशन कराई जाएगी बिना किसी एडिशनल कॉस्ट के। और दोस्तों, ये सब कुछ आपको मिलेगा मात्र और मात्र 29,999 के सुपर डिस्काउंटेड प्राइस पे अगर आप AG live coupon code use करते हैं। दोस्तों, 10 जुलाई को study iq के prelims to interview batches English, English और हिंदी लैंग्वेज में लॉन्च होने जा रहे हैं। इन बैचेस में क्लासेस की टाइमिंग मॉर्निंग 8 AM रहेगी। तो आप भी AG live coupon code use करिए और पूरे देश के यूपीएससी एस्पिरेंट्स के साथ कहिए कि अब तैयारी हुई अफोर्डेबल study iq के साथ। इन बैचेस से रिलेटेड सभी इंपॉर्टेंट लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिल जाएंगी। दोस्तों, भारत में फुटबॉल की शुरुआत ब्रिटिश अराइवल के साथ हुई। असल में ब्रिटिशर्स द्वारा फुटबॉल को कई ऐसी कंट्रीज में इंट्रोड्यूस किया गया जहां ब्रिटिश रूल एस्टैब्लिश था, लिहाजा india में भी फुटबॉल लोगों के बीच मशहूर हुआ। हालांकि शुरुआती दिनों में फुटबॉल सिर्फ आर्मी द्वारा खेला जाता था, लेकिन धीरे धीरे ब्रिटिश सोल्जर्स ने लोकल्स के साथ फुटबॉल खेलना शुरू किया, जिसने फुटबॉल को बहुत से ब्रिटिश प्रेसिडेंसीज में पॉपुलर बना दिया। Early British rule Calcutta, Bombay और मद्रास तक एक्सपैंडेड था, जिसके चलते फुटबॉल का खेल भी सबसे पहले इन्हीं रीजन्स के इन एंड अराउंड खेला जाने लगा। इंडियन सॉइल पर खेला ऑफिशियल फुटबॉल मैच 1854 में कैलकाटा क्लब ऑफ सिविलियंस और जेंटलमैन ऑफ बराकपुर के बीच खेला गया। इसके बाद मानो फुटबॉल दोगुनी रफ्तार से एक स्पोर्ट के रूप में पसंद किया जाने लगा। इसके चलते 1888 में ड्यूरेंट कप की शुरुआत हुई, जो एशिया का ओल्डेस्ट और वर्ल्ड का 5th oldest existing football tournament है। और इसके ठीक एक साल बाद यानी 1889 में मोहन बगान फुटबॉल क्लब की नींव रखी गई, जो करंटली india का ओल्डेस्ट फुटबॉल क्लब है।
अब भारत में क्लब फुटबॉल के अर्ली अराइवल को इस बात से समझ सकते हैं कि मोहन बगान करेंटली फुटबॉल के दो सबसे पॉपुलर क्लब्स यानी FC Barcelona और रियल मैड्रिड से भी एक दशक पहले स्टैब्लिश हो चुका था। हालांकि आज मोहन बगान और इन क्लब्स की पॉपुलैरिटी के बीच बड़ा फासला है। बहरहाल 20th century में फुटबॉल कलकत्ता, मद्रास और बॉम्बे प्रेसिडेंसी में कई जगह खेला जाने लगा, जिसे देखते हुए 1937 में ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन का जन्म हुआ और 1948 में इसे फीफा एफिलिएशन मिला। वहीं से सही मायने में indian football ग्रो होना शुरू हुआ। 1947 में इंडिपेंडेंस के बाद india ने अपना पहला फुटबॉल मैच 1948 के लंदन ओलंपिक्स में खेला। india का सामना यूरोप नेशन फ्रांस से हुआ। इस मैच में इंडियन प्लेयर्स विदाउट शूज यानी नंगे पांव खेल रहे थे। अपनी ब्रिलियंट स्किल्स के चलते india ने फ्रांस को इस मैच में कड़ी टक्कर दी, लेकिन दो क्रूशियल पेनाल्टीज मिस करने की वजह से india ये मैच 2-1 से हार गया। हालांकि इस हार के बावजूद ब्रिटिश मीडिया ने इंडियन टीम की खूब सराहना की। जब इंडियन कैप्टन तालीमरेन से पूछा गया कि उनकी टीम नंगे पैर क्यों खेल रही थी, तो उनके जवाब ने लोगों के चेहरे पर मुस्कान ला दी। उन्होंने कहा, well you see, we play football in India, whereas you play boot ball. इस मैच में india का एकमात्र गोल सरंगापानी रमन ने किया था, जो उन्हें ओलंपिक्स में india का पहला इंटरनेशनल गोल स्कोरर बनाता है। इस मैच के बाद सबको यही लगता था कि Indian football team global competition के लिए रेडी है, लेकिन एक बड़ा सेटबैक indian football का इंतजार कर रहा था। दरअसल 1950 FIFA world cup में अपने ग्रुप की सारी टीम द्वारा उनका नेम विड्रॉ करने से भारत ऑटोमेटिकली वर्ल्ड कप के लिए क्वालिफाई कर गया, लेकिन india ने क्वालिफाई करने के बावजूद टूर्नामेंट में पार्टिसिपेट करने से मना कर दिया। ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन ने पार्टिसिपेशन के लिए मना करने के कई सारे रीजंस बताए। AIFF का कहना था कि ब्राजील में होने वाले FIFA world cup के लिए ट्रैवल कॉस्ट को india अफोर्ड नहीं कर सकता और वर्ल्ड कप से ज़्यादा indian football टीम के लिए ओलंपिक्स इंपॉर्टेंट है। वहीं कुछ लोगों का मानना है कि फीफा कमेटी खुद इंडियन टीम के ट्रैवल और दूसरे एक्सपेंसेस उठाने को तैयार हो गई थी, लेकिन इंडियन टीम का बिना शूज का खेलना इस वर्ल्ड कप में ना जाने का कारण बना था। असल में उस समय तक फीफा ने बेयरफुट खेलने का रूल हटा दिया था, यानी प्लेयर्स को शूज पहन के ही खेलना था। AIFF ने फीफा से यह रिक्वेस्ट की थी कि उनके प्लेयर्स को बेयरफुट खेलने दिया जाए, जिसके लिए फीफा ने साफ इनकार कर दिया। बहरहाल सोच जो भी हो, नतीजा ये हुआ कि india वर्ल्ड कप खेलने से चूक गई। उसके बाद आज लगभग 70 सालों से india के लिए क्वालिफिकेशन राउंड तक जाना ही मुमकिन नहीं हो पाया है। लेकिन पिछले कुछ सालों से करंट indian football टीम के ट्रेमेंडस एफर्ट्स को देखते हुए इस बार टीम का पोटेंशियल क्वालिफिकेशन मुश्किल ही सही पर पॉसिबल जरूर नजर आ रहा है। दोस्तों, कोच के रूप में india के लिए फेलियर साबित हो चुके स्टीफन कॉन्स्टेंटिन को 2015 में एक बार फिर टीम का दारोमदार सौंपा गया। इससे पहले वो 2002 से 2005 तक indian football टीम के कोच रह चुके थे, लेकिन टीम के पुअर परफॉर्मेंस के चलते उन्हें हटा दिया गया। लेकिन इस बार उन्होंने पिछली नाकामयाबियों को भूलते हुए नए सिरे से टीम बिल्डिंग की प्रोसेस शुरू की। इस प्रोसेस में उन्हें ISL यानी इंडियन सुपर लीग के चलते यंग टैलेंट का अच्छा पूल मिला, जिन्हें उन्होंने अगले कुछ सालों में इंटरनेशनल टूर्नामेंट्स के लिए रेडी किया। साल 2015 और 2016 में indian football टीम की परफॉर्मेंस डिसेंट रही, लेकिन साल 2017 टीम के लिए जबरदस्त रहा, जहां टीम ने 9 में से 7 मैचेस जीते और 2 मैचेस ड्रॉ खेले। इसी परफॉर्मेंस के चलते india ने AFC Asian cup में अपने क्वालिफिकेशन को भी सिक्योर किया। मई 2017 में 21 साल बाद india ने टॉप 100 फीफा रैंकिंग में एक बार फिर एंट्री की और जुलाई 2017 में 96th rank को दोबारा अचीव किया। इसके चलते भारत ने 2018 वर्ल्ड कप क्वालिफायर्स में अपनी जगह बनाई, लेकिन यहाँ टीम सेकेंड राउंड तक पहुंच सकी। हालांकि इसी साल भारत ने पहला इंटरकॉन्टिनेंटल कप भी जीता, लेकिन 2019 के AFC Asian cup से बाहर होने के बाद टीम के कोच स्टीफन कॉन्स्टेंटिन ने स्टेप डाउन कर लिया। इसके बाद ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन ने क्रोएशिया के prove world cup player Igor Stimac को indian football टीम का कोच अपॉइंट किया और यहां से एक नए युग की शुरुआत हुई। इगोर स्टीमेक के इंडियन कोच के रूप में शुरुआती कुछ दिन खास अच्छे नहीं बीते। india ने थाईलैंड में ऑर्गेनाइज्ड किंग्स कप का ब्रॉन्ज मेडल जरूर जीता, लेकिन टीम 2019 के इंटरकॉन्टिनेंटल कप के ग्रुप स्टेज से ही बाहर हो गई। इस हार के बाद इगोर स्टीमेक को काफी बैकलैश का सामना करना पड़ा, क्योंकि india इंटरकॉन्टिनेंटल कप की डिफेंडिंग चैंपियन थी, लेकिन फिर भी वो टीम के कोच बने रहे। इसके बाद उन्होंने टीम के टैक्टिकल पर्सपेक्टिव पे स्पेशल एम्फेसिस देना शुरू किया। दरअसल इंटरनेशनल फुटबॉल में टीम ब्रॉडर सेंस में दो तरीके से खेलती है। पहला तरीका है स्पीड, मसल और एग्रेशन से गेम खेलने का, जहां दोनों टीम रेगुलरली एक दूसरे पर काउंटर अटैक करती रहती हैं, जिसके चलते गेम में स्टैमिना और एंड्योरेंस जैसे फैक्टर ज्यादा कंसिडरेशन में आते हैं। दूसरा तरीका है पोजेशन, पेशेंस और पासिंग का। इस तरीके की टैक्टिक में स्किल और विजन जैसे फैक्टर्स ज्यादा प्रोमिनेंट होते हैं। इगोर स्टीमेक ने ये नोटिस किया कि टीम स्पीड गेम तो अच्छा खेल लेती है, लेकिन जब बात पोजेशन के साथ खेलने की होती है तो टीम का ओवरऑल गेम प्ले अभी भी वर्ल्ड स्टेज में क्वालिफाई करने के लिए काफी कम है। ऐसे में उन्होंने टीम के इस एस्पेक्ट पर काम करना शुरू किया, जिसके पॉजिटिव रिजल्ट्स टीम को 2021 के सैफ कप में मिले। लेकिन टीम का सबसे यादगार पल रहा एशियन चैंपियनशिप में करंटली 58th ranking पर मौजूद कतर के साथ खेला ड्रॉ, जिसे indian football हिस्ट्री का सबसे मेमोरेबल रिजल्ट भी माना जाता है। साल 2023 भी अभी तक टीम के लिए शानदार रहा है। जून 2023 में टीम ने फाइनल में लेबनान को 2-0 से हराकर एक बार फिर इंटरकॉन्टिनेंटल कप अपने नाम किया। वहीं हाल ही में टीम ने सैफ चैंपियनशिप भी जीती है। दोस्तों, indian football के रिसेंट राइज के पीछे सबसे पहला फैक्टर है इंडियन सुपर लीग। 2014 में स्टार्ट हुई इंडियन सुपर लीग से india ने फुटबॉल में काफी सारा नया टैलेंट डिस्कवर किया। आज उदंता सिंह, अनिरुद्ध थापा, संदेश झिंगन जैसे रॉ टैलेंट को फाइंड करना ISL की वजह से मुमकिन हो पाया। साथ ही 8 टीम्स वाली इस लीग में इंडियन प्लेयर्स को फॉरेन प्लेयर्स के साथ खेलने का मौका मिला, जिसने उन्हें मेजर इंटरनेशनल लीग में खेले हुए प्लेयर्स से सीखने और उनके साथ कम्पीट करने का मौका दिया।
धीरे धीरे साल दर साल जैसे जैसे आईएसएल की पॉपुलैरिटी बढ़ी, वैसे वैसे अच्छा रेवेन्यू भी जनरेट होने लगा। इसके चलते देश में छुपे हिडन टैलेंट बाहर निकल के आने लगे। दरअसल इस कंपटीशन की वजह से कंट्री में फुटबॉल को लेकर यूथ में इंटरेस्ट डेवलप हुआ और indian football के रिवाइवल के लिए उसी इमोशन और सेंटिमेंट की ज़रूरत थी जो हमें क्रिकेट के लिए देखने को मिलता है। इस इमोशन को जगाने का काम भी आईएसएल ने ही किया। 2014 में स्टैब्लिश हुई ये league all over the world media attention को ग्रैब करती है और इंटरनेशनल कोचेज और स्टार्स के साथ आज ये कंट्री के फुटबॉल लैंडस्केप बदल रही है। अगर india आने वाले सालों में दुनिया की टॉप टीम से कम्पीट करना चाहता है तो देश में आईएसएल जैसी डोमेस्टिक लीग का होना बहुत ज़रूरी है। आज एशिया में साउथ कोरिया या जापान जैसे देशों का फीफा की टॉप रैंकिंग में शामिल होना वहाँ की डोमेस्टिक लीग के कारण ही मुमकिन हो पाया है। जापान ने भी आईएसएल की ही तरह साल 1992 में अपने यहाँ एक डोमेस्टिक लीग की शुरुआत की थी, जिसे J1 league कहा जाता है, जिसके चलते महज 3 दशक के अंदर देश में वर्ल्ड क्लास प्लेयर्स का एक पूल तैयार हो गया। साथ ही जैसे जैसे ये लीग आगे बढ़ा, वैसे वैसे यहाँ हाई रेवेन्यू जनरेट होने लगा। इसके चलते Japanese domestic football David Villa, Andres Iniesta, Fernando Torres और डिएगो फोरलान जैसे आइकॉनिक फुटबॉलर्स को अपने यहाँ उनके लेटर स्टेज करियर स्पेंड करने के लिए अट्रैक्ट कर पाया। इस तरह के वर्ल्ड क्लास प्लेयर्स जो खुद वर्ल्ड कप विनर रह चुके हैं, उनके जापान में आने से वहाँ के यंग प्लेयर्स को टॉप लेवल पर परफॉर्म करने की बारीकियों को समझने में मदद मिली। सिमिलरली साउथ कोरिया भी ईयर 1983 से अपने यहाँ डोमेस्टिक फुटबॉल लीग चला रहा है, जिसके पॉजिटिव इम्पैक्ट के तौर पे कोरियन फुटबॉल को सॉन ह्यूंग मिन जैसे रिनोन्ड प्लेयर्स मिले। ऐसे में हम कह सकते हैं कि भले ही आईएसएल की वजह से indian football टीम रातों रात वर्ल्ड क्लास ना बन सके, लेकिन सही गाइडेंस के साथ आने वाले कुछ समय में india अपनी नेशनल टीम के लिए कुछ टैलेंटेड प्लेयर्स को खोज सकता है और बाहर से आए प्लेयर्स के एक्सपीरियंसेस को इन खिलाड़ियों के साथ साझा कर मे बी कुछ ही सालों में या फिर दशकों में भारत एक वर्ल्ड कप विनिंग टीम भी तैयार कर सकता है। दोस्तों, indian football के करंट फॉर्म का दूसरा बड़ा कारण है कंट्री के सभी हिस्सों में फुटबॉल का प्रमोशन और यंग टैलेंट को नर्चर करने पर ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन का फोकस। असल में कुछ साल पहले तक फुटबॉल india के कुछ पॉकेट्स में सीमित हुआ करता था, जहां north eastern states, West Bengal, Kerala, Maharashtra और गोवा को छोड़कर बाकी india में फुटबॉल की प्रेजेंस लगभग ना के बराबर थी। लेकिन अब धीरे धीरे फुटबॉल फेडरेशन के फोकस एफर्ट्स और वेरियस पब्लिक प्राइवेट इनिशिएटिव की वजह से फुटबॉल देश के बाकी हिस्सों में भी पहुंच रहा है। उदाहरण के लिए india का most popular state Uttar Pradesh Indian football map से गायब था, लेकिन recently La Liga outfit Atletico de Madrid के साथ कोलैबोरेशन में उत्तर प्रदेश का पहला national level football club establish किया गया है। वाराणसी में स्टैब्लिश किए गए इस फुटबॉल क्लब का नाम होगा काशी फुटबॉल क्लब। इसी तरह की पार्टनरशिप दूसरे indian football क्लब्स ने भी की है, जिससे फुटबॉल के प्रमोशन और इम्प्रूवमेंट में और हेल्प मिली है। 2020 में हैदराबाद फुटबॉल क्लब ने भी एक ऐसी ही पार्टनरशिप की थी। सिमिलरली बेंगलुरु फुटबॉल क्लब ने भी स्कॉटलैंड के चैंपियंस रेंजर्स फुटबॉल क्लब के साथ पार्टनर किया है, जिससे दोनों क्लब्स के टैलेंट साथ मिलकर अपने फुटबॉल को आगे बढ़ा सकें। आज AIFF proactive measures लेकर ग्रासरूट लेवल पर फुटबॉल टैलेंट्स को डेवलप कर रहा है। AIFF का विजन है कि इंफ्रास्ट्रक्चर, कोचिंग प्रोग्राम्स और लोकल टूर्नामेंट को इम्प्रूव किया जाए ताकि यंग फुटबॉलर्स को उनकी स्किल्स दिखाने का सही प्लेटफॉर्म मिल सके। साथ ही आज indian football फेडरेशन दुनिया भर में लगने वाले फुटबॉल कैंपेन्स में अपने यंग प्लेयर्स को भेज रहा है ताकि वो उन देशों में जाकर गेम सीख सकें जो आज हमसे कई गुना आगे हैं। फेडरेशन का मानना है कि ऐसा करने से ओवरसीज एक्सपीरियंस भारत में सबसे डायरेक्ट रूट ले सकता है। इसका सबसे बड़ा प्रूफ मिलता है अंडर 17 फुटबॉल टीम के डेवलपमेंट को देखकर, जहां अंडर 17 फुटबॉल टीम ने पिछले कुछ समय में बेहतरीन परफॉर्मेंसेस दी हैं जो indian football के ब्राइटर फ्यूचर का हिस्सा है। इसके अलावा दोस्तों, रिसेंटली भारत ने अपने फुटबॉल लेजेंड्स को भी रिकॉग्नाइज करना शुरू किया है, जिससे फुटबॉल के ओवरऑल प्रमोशन में काफ़ी मदद मिली है और फुटबॉल एक मास गेम बनने की कगार पर है। इसमें सुनील छेत्री का नाम काफ़ी प्रोमिनेंट है। दोस्तों, टीम के विजन को इम्प्रूव और अपडेट करने में टीम में कुछ बेहतरीन फुटबॉलर्स का इंट्रोडक्शन और कोच इगोर स्टीमक का टीम को ज़्यादा टेक्निकली साउंड बनाना भी इंपॉर्टेंट फैक्टर्स रहे हैं। जैसा कि हमने पहले बताया, आज इगोर ने अपने वर्क से टीम को एक मच बेटर स्किलफुल टीम में कन्वर्ट किया है। इसके चलते अब टीम ने स्पेन और क्रोएशिया जैसे देशों की तरह बॉल को अपने कंट्रोल में रख के गेम खेलना शुरू किया है। साथ ही आज टीम के पास यंग गन्स और एक्सपीरियंस हेड्स का अच्छा कॉम्बिनेशन है। टीम की सक्सेस में सबसे प्रोमिनेंट रोल प्ले करने वाले कैप्टन सुनील छेत्री टीम के मेन स्ट्राइकर हैं, जो अप फ्रॉम the front team को लीड करते हैं। 38 इयर्स के सुनील छेत्री इंटरनेशनल फुटबॉल में 92 गोल स्कोर कर चुके हैं और फुटबॉल में एक्टिव प्लेयर्स की लिस्ट में क्रिस्टियानो रोनाल्डो और लियोनेल मेसी के बाद वर्ल्ड के थर्ड हाईएस्ट गोल स्कोरर हैं। सुनील का टीम के साथ होना अपने आप में खास है। आज सुनील indian football के सबसे फेमस स्टार हैं, जिनकी फैन फॉलोइंग पूरे देश में है। सुनील की यही नेशनल इमेज उन यंग इंडियन प्लेयर्स के लिए संजीवनी बूटी है जिन्हें अक्सर ये ख्याल आता है कि कहीं फुटबॉल में जाकर कहीं गुमनाम न रह जाएं। टीम के दूसरे इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं 22 साल के अनवर अली, जो india के मेन डिफेंडर हैं। अनवर अली के डिफेंस ने indian football टीम के गेम प्ले में एक नया डायमेंशन ऐड किया है। india ने हाल ही में जिन यंग टैलेंट को डेवलप किया है, अनवर अली भी उनमें से एक हैं। उनके कंपोजर, टेक्निकल स्किल्स और बैकलाइन से अटैक इनिशिएट करने की एबिलिटी के कारण अनवर अली टीम के लिए एक इंपॉर्टेंट एसेट बन चुके हैं, जो डीप लाइन प्लेमेकर के साथ एक रॉक सॉलिड वॉल का काम करते हैं। इन दोनों के अलावा टीम के goalkeeper Gurpreet Sandhu, midfielder Sahal Samad, defender Sandesh Jhingan, forward player Lallianzuala Chhangte और महेश सिंह नाओरेम जैसे प्लेयर्स भी आज टीम india के लिए अपने एशियन कॉम्पिटिटर्स के बीच ऑन पेपर एक स्ट्रॉन्ग लाइनअप बना रहे हैं।
दोस्तों, कहते हैं कि जिस तरह भगवान भक्त के बिना अधूरे हैं, वैसे ही एक प्लेयर अपने फैंस के बिना अधूरा है। indian football टीम में आए सुधार में फैंस की भूमिका काफी अहम रही है। आपको याद होगा कि कुछ साल पहले तक indian football की हालत इतनी खराब थी कि प्लेयर्स खुद फैंस से रिक्वेस्ट करते हुए नजर आते थे कि वो उन्हें सपोर्ट करने के लिए स्टेडियम में आए। लेकिन अब हालत काफी बदल चुकी है। पिछले कुछ समय में फुटबॉल फैन के नंबर में जबरदस्त उछाल देखी गई है, जहां पैशनेट सपोर्टर्स इंडियन टीम के पीछे स्टेडियम्स तक पहुंच रहे हैं। अप्रैल 2022 में पब्लिश इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग इस टाइम india में फुटबॉल के 17% फैंस मौजूद हैं, जो एक इमर्जिंग स्पोर्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी अच्छा नंबर है। साथ ही जहां 2019 तक मैचेस में आने वाले फैंस की संख्या रेयरली 20,000 को टच करती थी, वहीं आज आईएसएल में खेले जाने वाली मुंबई एफसी और आईएसएल में खेले जाने वाली एवरेज वीक अटेंडेंस 30,000 से ज्यादा रहती है। वहीं इस सीजन ईस्ट बंगाल और मोहन बगान के बीच खेला गया कोलकाता डर्बी का मैच आईएसआई की हिस्ट्री का थर्ड हाईएस्ट अटेंडेंस वाला मैच था। इसे देखने नियरली 62,000 फैंस पहुंचे थे। इन सभी आंकड़ों को देखकर ये साफ है कि india में फुटबॉल फैंस की संख्या बढ़ रही है, लेकिन शायद ये रिसेंट फॉर्म और फैंस का सपोर्ट ही वर्ल्ड कप क्वालिफिकेशन के चक्रव्यूह को तोड़ने के लिए काफी नहीं है, क्योंकि जहां तक सैफ कप को जीतने की बात है, india इस टूर्नामेंट के 14 में से 9 वर्जन में कप होल्डर रहा है। सिमिलरली अभी भी indian football टीम का फुटबॉलिंग एक्सपीरियंस एशिया की उन टीमों के खिलाफ बहुत कम है जो दुनिया के टॉप 50 रैंक्स में शुमार हैं। इसलिए एक्सपर्ट्स का मानना है कि वर्ल्ड कप 2026 क्वालिफाई करने के लिए अभी इंडियन टीम को लंबा सफर तय करना है। दोस्तों, भारत के लिए सबसे पहला बेनिफिट क्वालिफिकेशन सिनेरियो में ये है कि FIFA world cup 2022 तक इस टूर्नामेंट में 32 टीम्स शिरकत करती थी, लेकिन 2026 वर्ल्ड कप के लिए टीम्स के नंबर को एक्सपैंड करके 48 कर दिया गया। इस चार्ट में आप देख सकते हैं कि कौन से कॉन्टिनेंट से कितनी टीम्स FIFA world cup 2026 में पार्टिसिपेट करेंगी। एशिया के लिए जहां पहले फीफा में 4.5 स्पॉट्स रिजर्व होते थे, वहीं अब टीम का नंबर बढ़ाने के कारण 8 स्पॉट्स रिजर्व होंगे। यानी पिछले वर्ल्ड कप के मुकाबले 3 और Asian teams FIFA world cup खेलेंगी, जो india के चांस को और बेटर करता है। करंटली ग्लोबल फीफा रैंकिंग्स में india 100 पोजीशन पर है और एशियन फुटबॉल कॉन्फेडरेशन रैंकिंग में 18th position पर। एशियन टीम्स में टॉप 20 रैंकिंग के अंदर होने का सीधा मतलब है कि वर्ल्ड कप 2026 के लिए india को एशियन क्वालिफिकेशन का फर्स्ट राउंड नहीं खेलना पड़ेगा। हालांकि भारत को प्रीलिमिनरी राउंड 2 में पार्टिसिपेट करना होगा, जहां पर 36 टीम को 9 ग्रुप्स में डिवाइड किया जाएगा और हर ग्रुप में 4 टीम्स होंगी।
प्रीलिमिनरी राउंड 2 की शुरुआत नवंबर 2023 से होगी और ये जून 2024 तक चलेगा। वर्ल्ड कप क्वालिफिकेशन के लिए india को सबसे पहले इसी राउंड में टॉप 2 स्पॉट्स में फिनिश करना होगा। साथ ही currently Indian football team FIFA world cup qualifiers के पॉट 3 में प्लेस्ड है, लेकिन अगर india पॉट 2 में अपनी जगह बना लेती है तो प्रीलिमिनरी राउंड 2 के टॉप 2 में फिनिश करने के और करीब आ जाएगी और वर्ल्ड कप क्वालिफिकेशन के चांसेस और ज़्यादा बढ़ जाएंगे। यानी अगर india पॉट 2 का पार्ट रहता है तो ये india के लिए काफ़ी बेनिफिशियल होगा। लेकिन इस पॉट का हिस्सा होने के लिए india को फीफा रैंकिंग में 99 या उससे बेहतर रैंक हासिल करनी होगी और एशियन फुटबॉल कॉन्फेडरेशन रैंकिंग में मिनिमम 18 रैंक पर रहना होगा। अगर इंडियन टीम ऐसा कर पाई तो india अपने लोअर रैंक्ड टीम से खेलेगी, जिससे टॉप 2 फिनिश करने की प्रोबेबिलिटी और हाई हो जाएगी। प्रीलिमिनरी राउंड 2 को क्रॉस करने के बाद india को राउंड 3, राउंड 4 और राउंड 5 के बियॉन्ड जाना होगा। इन सभी आने वाले राउंड्स में एशिया की बेस्ट टीम्स कंपीट करेंगी, जिसमें टॉप 10 एशियन टीम्स भी होंगी। यानी india को FIFA world cup 2026 में क्वालिफाई करने के लिए इन सभी टीम से भिड़ना होगा और उनके सामने अच्छे प्रदर्शन के बाद ही india वर्ल्ड कप के लिए क्वालिफाई कर पाएगी। देखिए, theoretically India FIFA world cup 2026 के लिए क्वालिफाई कर सकता है, पर उसके लिए india के प्लेयर्स को अपनी बेस्ट फुटबॉल खेलनी होगी। साथ ही हमें ये आस भी लगानी होगी कि सारे सिनेरियोज भारत के फेवर में आए। आने वाला एशियन कप india के लिए अपनी प्रोग्रेस दिखाने और कॉन्टिनेंट की बेस्ट टीम के अगेंस्ट कम्पीट करने का सबसे बेहतरीन प्लेटफॉर्म है और यही FIFA world cup खेलने के सपने की तरफ india का पहला बड़ा कदम हो सकता है। अगर इंडियन टीम ने एशियन कप में अच्छा परफॉर्म किया तो हो सकता है कि हम पहली बार टीम india को FIFA world cup में शिरकत करते हुए देखें। दोस्तों, indian football के राइज ने india के फैंस के लिए एक उम्मीद की किरण जरूर जगाई है। indian football की रीसेंट अचीवमेंट्स, प्लेयर की ज़बरदस्त मेहनत और कोचिंग स्टाफ का सपोर्ट indian football फैंस में ऑप्टिमिज्म जगाने के लिए काफ़ी है। india में डोमेस्टिक लीग्स के आने के साथ साथ फुटबॉल की पॉपुलैरिटी भी बढ़ रही है और प्लेयर्स इस स्पोर्ट में अपना इंटरेस्ट दिखा रहे हैं। इंडियन सुपर लीग और आई लीग की वजह से फुटबॉल में इन्वेस्टमेंट भी बढ़ा है और इंफ्रास्ट्रक्चर भी इंप्रूव हुआ है, जिसके चलते प्लेयर्स को बेटर ट्रेनिंग फैसिलिटीज मिल पा रही हैं। ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन भी ग्रास रूट लेवल पर फुटबॉल को पॉपुलर करने के लिए all across the country academic setup कर रहा है। इन इनिशिएटिव से उम्मीद है कि ज़्यादा से ज़्यादा स्किल्ड और टैलेंटेड प्लेयर्स मेन स्ट्रीम में आ पाएंगे और टीम के लिए अपना टैलेंट दिखा पाएंगे। अगर फुटबॉल को लेकर india का प्लान सही दिशा में आगे बढ़ता रहा तो जल्द ही हम अपने टेलीविजन सेट पर टीम india को FIFA world cup में खेलते हुए देख पाएंगे। और इसी उम्मीद के साथ आज के वीडियो को हम यहीं विराम करते हैं। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। आपका इस मुद्दे पे क्या ओपिनियन है कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा।
इस वीडियो की इंपॉर्टेंस यूपीएससी प्रीलिम्स और मेंस में देखते हुए एक सवाल हम आपके लिए छोड़कर जा रहे हैं जिसको आपको कमेंट सेक्शन में आंसर करना है। And the question is, discuss the challenges faced by Indian football as a sport, also suggest solutions for the same. And with this question my friend, that's it for the video. I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी और अगर पसंद आई है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।